Hello students, Welcome back to the class. So last lecture मां आपने अल्ट्रा स्ट्रॉक्टर ओफ अल्गी विसे डिसकस करियू तु क्यों तुद क्यों हुए छे अने येना थेला स्ट्रॉक्टर ना अलग अलग कया तैप ना थेल ट्रॉक्टर उज भुरा अमडे छे यहना विशा आपने लास्ट लेक्चर मां डिसकस बहें रूदू ओके सो नाओ यहर इन दीस लेक्चर वे आपने डिसकस अबाउट दी नेक्स पॉइंट धेट इस दी इकोनोमिक इंपोर्टन्स ओफ आल्गी ओके आल्गी नी आपनी रेग्यूर्लर लाइफ मां शुँ इंपोर्टन्स चे आपनी इकोनोमिने शु इंपोर्टन्स चे तो यहना विशा आपने डिसकस करी शू पन कोई पन माइक्रोर्गेनिजम होई वेदर इट इस फंगी छे पाची आल्गी छे प्रोटोस हुआ छे कोई पन माइक्रोर्गेनिजम छे बेक्टेरिया छे तो यहना बद्धा ना बेनिफिशेल इफेक्ट पन हसे औने हामफूल इफेक्ट पन हसे गणी जगे ऐनो benefit थतो है गणी जगे ऐनो harmful पन साबित थतो है बन्ने टाइप ना importance होई एना पतपोता ना आपने अहीं आलगी ना पन economic importance मा beneficial effects आउसे के beneficial importance एनू सूछे एना विसे discuss करी सूँ then the harmful aspects harmful effects सूछे ए पन आपने जोसू सूथी पेल आपने beneficial effects research डिसकस करी सूँ के फर्स्ट इस the commercial products ओके commercial एटले के रेग्यूर आपने जे रेग्यूर लाइफ मा प्रोड़क्ट यूज करता होई है अथवा तो industrial products छे तो ए बधी बनावा माटे पॉर्ण तो के घणा बधा मा आलगी नो यूज थाई छे गणी बधी commercial products ना formation माटे आलगी नो यूज थाई छे एना example अईया आपेला छे फर्स्ट इस दी अगार ओके अगार सुचे तोके dried or gel like noon nitrogenous extract from दी आलगी रोडोफाइसी आलगी राइडो रोडोफाइसी आलगी छे रोडोपाइसी फेमेली नी जे आलगी छे एमा थी अगार ने isolate करवा मा आवे छे बदाने ग्रोव करवा माटे जे medium यूज चरए छे ए medium बनावा माटे अगार नो यूज थाई ಈཹསে , અંરીને ઓક નોદ થેજ્ટ ہیں સીંની આપને sulcone અકે થીલીડ્ત करवा मा आउसे सो आखे आखी प्रोसेस छे ए प्रोसेस कंप्लीट थाई एटले आलगी नुँ फोर्मेशन थासे एटले के आलगी ने एक्स्रेक्शन माटे नी घणिबधी मेथार्स अवेलेबल छे ओके सो बेजीकली अगार छे एज मीडियम यूज थाई चाने घणिबधी इंडस्ट्रीज मा ओके अगार नो यूज थाई चे जमके फूड बनावा माटे अगार नो यूज थाई कोस्मेटिक इंडस्ट्रीज फार्मासियूटिकल इंडस्ट्रीज लेधर इंडस्ट्रीज टेक्स्टाइल इंडस्ट्रीज आ बधानी अंदर अगार नो यूज था आपने नॉर्मिल माइक्रोबायोलोजी मां जोई ये तो एज ग्रोथ मीडियम यूस थासे सेकंड कोमर्सियल प्रोड़क्ट इस दी आलजीनिक एसिद डेरिवेटिवस ओके अलजीनिक एसिद डेरिवेटिवस छे एने पर फियोफाइसी फेमिली मां थी आइसोलेट करवा मा आवे शे ँचेंगे अलजीनिक एसिद छे एक्याँ प्रेजन्ट व्य आलजी नि अंदर ंधर यूष कई एना मीडल लेमेला? अनने प्राइम डी मறी सेल वॉल्ड और मीडल लेमेला माँ प्रेजन्ड अशें प्राइमारी बोल एटले के अलगीनी आसप्पास नीजे एन मिदल ले मेला कोने केवाई तोके बे आलगी ना सेल छे बन्ने नी सेल वोल वच्चे नी जे स्पेस असे एने मिदल ले मेला केवा मावाँ छे खेल मेला ना अलजीनी केसी प्रेजन्ट असे अन्हें तो चे अलगलग अमाउंट चे ज इनवी घालmassी प्रेजन्ट होसे लिधिकल हो है तो सो तो यूस किया भुद अल्जिनिक असे इंडिनिक एसulk माटिरियल इंडिस्तर्इस मा किता आइडानी को तीनिक पंधिन घ्रमावल ग्रमारो डिंदिन एवा मममेंल गावदल औरीब अज रॉर्मेशंणग मmosht decisions लुद करब सोचलेες póस budgets तरीके यूज था से बेजिकली ओके जेल फटा-फट फ़ॉम कर भी ओए लेके थीक करूँ होई कोई पर मटीरियल ने तो यहना माटे अलजिनी केसिद नो यूज था से फूद फूद इंडेस्ट्रीज मां यूज था है ओके जेल लीज आपने खाई है चिये तो यहां बदा अलजिनीक एसिद नो यूज था से वनावदा डेंटल पाउडर्स चे जेलीज चे ना माटे पन यूज थाई चे आलजिनीक एसिद डेरिवेट उच छे ने पन आपने अलगी माथी आईसोलेट करी सकीये छे नेक्स्ट कोमर्सेल प्रोड़क्स इस केराजिनीन चु छे जो पेजिकली मेजर अमाउंट मा रेड अलगानी अंदर थी केराजिनान ने आईसोलेट करवा मावे छे ओके एंड तोके नो यूज क्या था से तोके के कंपोनेंट तरीके यूज था से केराजिनीननो इन टूस पेस्ट डियोडरॉंट्स, कोस्मेटिक्स, पेंग्स तोके पेपर क्लोथिंग इनुश्रीज मां फ्यूनोरिन नो यूज थाई छे एंड इस एक्स्ट्रेट फ्रोम दि लोयो पेल्टिस फ्यूरा काटा इन जापान येमां थी यहने आईसोलेट करवा मावे छे सो फ्यूनोरिन पन एक फंगल अलगल प्रोड़क्ट छे ओके नेक्स माथी डाई एटोमाइट नो आईसोलेशन करवा मावे छे ओके सो डाई एटोम लार्ज्ट प्रोड़क्ट्ट अब डाई एटोम्स लार्ज्ट सेडिमेंटरी डिपोजिट्स आर फोर्म्ड इन सम रिजियन्स ओके यहां शू थाइतो के डाई एटोमने अंदर छे सेडिमे डिपोजिट्स जोवा मड़े डाई एटमस न अंदर एके बाहा हसे ओके इनसोल्यूबल हसे ओके एंड यह आजे सेडिमेंटरी डिपोजिट्स छे एटलेगे डाई एटोमाइट छे नो यूज छे सिलिका ना प्रोपोर्शन एनों एंदर सिलिका नू बदारे हसे ओके हाई प्रोपोर्शन ओफ दी सिलिका एटी 6-88% सिलिका डाई एटोमाइट न अंदर प्रेजन असे एनो यूज क्या थासे ओके फिल्टरेशन माटे ओके पेंट नू फिल्टरेशन करू छे वार्निस पेपर प्रोड़क्स इंसुलेटिंग मटिरियल्स ओके आ दी ओके ओके खिल्टरेशन मा खिल्टरे नू इपके मेड गची दियाट रहरे चे मूला क्या मार्व newly आजळा पर केंट है इंदर नियू embody industryogramma sugar refining if Drinkish है बीविंदूर सहरे नी आंदर पन् तो के आ डाया टोमाट ली आ आ घ्रसीम डिटर तों यूजिल्टरेशन तय को अन पन तो कि आपने घुणी सीवीड छे एमा थी आयोदीन एक्स्रेक्ट करी सकीए छीए Of Feofici family Feofici family नी जे आलगी छे एमा थी जनरली आयोदीननु एक्स्रेक्षन करवामा आवे छे And specifically laminarials member छे Feofici family ना एमा थी आयोदीननु आईस्रेक्षन थसे एन्ड आयोडीन ना आईसोलेशन तो आपने आलगी माती करी सके यह पन एना आईसोलेशन नुझे कोस्ट छे ए वधि जासे यहने अन एकोनोमिकल आपने कई सके है कियो के आयोडीन ना एक्सक्शन माते यायोडीन बलाव माते नी घनी भधी एड्वान्स मेतड अती Fast अध्यारे अवेलेबल छे तो आं आयोडीन एक्सक्शन माते जनरली यूँस थन्धो न था आलगी नो कै के kangसोलेशन ना दो है Allah पोटास, जोन्रली पोटास छे नू एक्स्रेक्शन करवा माटे केल्प नामनी आल्गी नू यूस थाय छे, केल्प माथी पोटास नू आइसोलेशन करवा मावे छे, next is the bromine, okay, bromine छे, एक एमाथी आईसोलेट करवा मावे छे, तो रेड आल्गी माथी generally छे, रेड आल्गी छे, एमाथी ब्रोमिन नू आईसोलेशन करवा मावे छे, आप बदा chemicals छे जनरली लेबोरेटरी माँ पॉन यूज था होए आयोडीन छे ब्रोमीन छे तो ए बदानों आइशोलेशन आपना आलगी माँथी करी सक्सू नेक्स्ट जोप, LM, and Glassware ए बदाना production माटे एश ईस सोर्स ओफ सोडा सोडा ना सोर्स तरीके आहिया तो क्या आँ वर्क करसे आलगी आलगी छे एश सोर्स ओफ सोडा वर्क करसे इन दी प्रोड़क्शन आप दी सोप, LM, Glassware आने दो क्ये क्येरप्स ऑफ दी फियो फ ऐसी केल्प्स नामनी आलगी छे हैनो यूज थासे आमाँ पन ओके फियोफाईसी फेमेली ना केल्प्स मेंबर छे एनो यूज थासे फर दिश्वोप, L.M. ग्लासवेर मेनुफेक्ट्चरिंग पन आर मेनुफेक्ट्चरिंग नूँ कोस्ट पन इंक्रीस थाई जासे सो जनरल या मेथड पन यूज थती नत यतिया रहे ओके पन तो के भूतकार मा बधी मेथड यूज थती अधे इसो अप एलम ग्लासवेर बधाना प्रोडक्शन माटे अधे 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 प्रोडक्शन माटे आपने अल्गी नो फूड तरीके आने फीड तरीके पन यूज करी सकाई छे यूमन फूड तरीके पन घणी बधी आल्गी येवी चे के जेने यूज करी सकाई छे घणी आल्गी येज डाइरेक्टली फूड ना रूपमा यूज थाती हो यत्वा तो बीजा प्राइपनी आल्गी येवी होसे के जे फूड बनावा माटे कोई स्पेसिफिक डिसीज बनावा माटे एमाँ एड करवा माँ आवे छे साथ है फ्लेवर्स माटे टेक्स्च्चर माटे येवा बदा यूज माटे गणी बधी आल्गी ने यूमन फूड नी अंदर एड करवा माँ आवे छे बीजी रित्ये पना आल्गी नो यूस साई छे के घणी आल्गी छे एने ड्राइ करी अने एनन पावडर करी अने एनने पन वेचवा माँ आवे छे घणा देस माँ आल्गी छे यूमन फूड माँ पन बहु इंपोटन छे ओके नेक्स्ट ओके अने युमन फूद माटे आलगी बहु इम्पोटन छे एटले के एनू मास कल्चरेशन पॉन ठाई छे ओके घना बदा टन्स ने टन्स मा आलगी नू प्रोड़क्शन करावा मा आउसे जे मा आपने खेती करिये येम आलगी नी खेती करवा मा उसे अने येमा आलगी नू प्रोड़क्शन करावा मा आवे छे ओके युमन फूद माटे आलगी इंपोर्टन छे सेकंड वर्सतू छे फोडर ऑक एजसा फोडर पन अल्गी नो यूस थाइँ चे मैंली सीवीड दरीयान अंदर जये काई पन अल्गी प्रेज़न आसे ओई एजसा-फूड यूस थाइँ ऐनीमल माटे एनिमल माटे एज फूड आल्गी नो यूज करवा माँ आवे छे अन्ने दरिया नी अंदर जे आल्गी प्रेजन छे मेजर फूड तरीके वर्क करे छे तेन सीवेट्स इन्टु शूटेबल केटल फीड्स केटल ने फीड करवा माटे आल्गी नो यूज थाई छे अन्ने गणी वकषत आल्गी नो यूज ऐज फूड करवा माँ आवे उके एज फूड थारीके आल्गी नो यूज करवा माँ आवे एनिमल्स नी अंदर तो it is recorded that milk yielding and egg lying capacity of the kettles and poultry are increased by the use of the cattle feed ओके आपनी आल्गी नो यूज करवा थी एनिमाल्स नी milk yielding capacity increased थाई जाई छोगे दूद आपपानी जेनी capacity छे अथवा तो एग आपपानी जे पोल्ट्री फाम मा जे एग production नी capacity छे इंक्रीस थाई जासे आ टाइपनू food यूज करवा थी सो एज फोडर आल्गी नो बहु इंपोर्टन्ट रोल छे सेकंड इस दी फीश फूड फीश फूड तरीके पाण आल्गी बहु इंपोर्टन्ट छे प्लेंक्टोनिक आल्गी एंट अटेजड फोर्म अब इससी अधरीयानी अंदर बीय टाइपनी आल्गी प्रेजन अस एक तो आज फाइट फ्लेंक्टोन ना रूप मां आखे एकडब माइग्रोसकोपिक आल्गी हसे बीजी के वी छे अटेज्ड फोम इन्दी सी, सी नी अंदर जे ग्रोव थाई चे आलगी तो सी नी अंदर बीजा टाइप नी पन आलगी हसे तो आ बदी आलगी छे एज फूड वर्क करें छे फोर्दी फीश अने बीजा एक्वेटिक एनिमल छे बधा माटे आलगी एज फूड वर्क करसे होके एंड कोई पन पाणी नू नाना का खाबोचे भराएला ओएके काई पन नाना एरिया माँ पाणी स्ट्रोड थाएलू हसे तो एनी अंदर पन आलगी नो ग्रोव इजीली थाई जासे एनो ग्रोथ होके अने ए छे ए पाणी नी अंदर जेकाई पन एनिमल्स प्रेजन्ट हसे एने फूड तरिके वर्क करसे आने एना ग्रोथ माटे रिस्पोनसिबल हसे तो एज फूड माटीरियल तो सव करेच छे आलगी पन तो केके आलगी रिलीजी सुगर इन्थी एक्वेटिक मुडियां और रिमूदी कार्बन डायोकसाइड आलगी छे बे काम करसे पाणी माँ सुगर ने रिलीज करवानू काम करे छे पाणी ने अंदर सुगर नू कंटेंड इंक्रीस थासे बिजी वस्तुई करसे कार्बन डायोकसाइड ने रिमूद करी नाक से ओके वोटर माथी कार्बन डायोकसाइड ने रिमूद करसे सो एक्वेटिक लाइफ माटे ए पन बेनिफिशियल रहे छे अल्गी एज डायरेक्ट फूड वोर्क करसे अथ्वातो तोके एने हेल्प करसे ग्रोथ हवा माटे सेकंड नेक्स्ट इस दी विटामिन्स ओके घणा अल्गी ना फॉर्म छे विटामिन री छोसे वाइटामिन A, B, C, E आबधा विटामिन्स छे आल्गी नी अंदर अल्गी एज फूड वर्क करसे केमके ज्यारे स्पेस मां जहता होई त्यारे वोटर फूड बनने नी लिमिटेशन्स होई बहु आपड़े माइनर अमाउंट माँ फूड अने वोटर छे साथे लाई जी सकता होई ये लोको ओके सो अईया पाण आल्गी छे एज फूड वर्क करी सकेतिया के इमर्जेंसी नी कंडिशन मा आल्गी छे फूड वर्क करसे अने तो के ये अल्सो रिलीज इस दी ओक्सी अक्सीजन प्रॉड ना पन हेलिप करसे अचैसे अधिस दी एप्लिकेशन ओव फूड एज फूड एंद फीड नेक्स्ट अप्लिकेशन एज अमेडिशिनल यूज अक्टेमिशिनल फिल्ड माइपन आल्गी नो बहु इंपोर्टन रोल छे फूस्त इस दी एज अज मेडीसिन तरीके आल्गी जनी बदि आल्गी चे जने मुझे लुज यूज करी शकाई ब्राउन आल्गी चे फोर एकजांपल एणी अंदर आयोडीन कंटेंट बहुँ वधारे हसे आयोडिन कंटेंट वधारे छे तो गोईटर ना पेसंट माटे एज अ मेडिसिन यूज करी सकाई ब्राउन आल्गी ने ब्राउन आल्गी इडिविजुली अत्वा तो कोई बीजा कमपोनेंट नी साथे मिक्षर माँ मेडिसिन तरीके वर्क कर से फोर दी पेसंट्स ओफ गोईटर बिजी वस्तु इके प्रोलेप्स्ड स्टमक गणानू स्टमक छे पेट छे संको चाईगी वह तो आवा पेसंट नी अंदर आल्गी नो यूज थाई छे एज त्रीटमेंट त्रीटमेंट माटे आल्गी नो यूज खरवा माँ अबेशे बेजीकली अगार अगार अगर अगर एने डायट मा अपवा माँ अबेशे ऑकर अगार-अगर ये खासे वह फी सो इन अवकर दॉड़ाग पाणी ना ग्लासीस पी से वोटर थोड़ू हंग जासे पेट मा ए स्टमक छे इस वल थाई जासे अन्हें स्टमक छे वेल थाई जासे अन्हें पेट संको चाही होँए यहने त्रीटमेट माटे पण अगार अगार यूसज थाई छे अने बीजी घनी बहुती आल्गी छे ओके रोडोफाइसी फेमेली नी आल्गी छे के जे किडनी छे गोल ब्लेडर छे लंग्स छे ना डिजीज ना ट्रीटमेंट माटे यूज करवा माँ आवे छे अथा भुती आल्गी छे मेदिसिन माट यूज थाइच जे सब बहुती आल्गी छे माट यूज करी नाम erre अथे बहुती आल्गी छे यूज अपोस्ज suburbs छे जोल पाती बिसलेडर्य माट यूज करा ना माट्रीटमे प्ली न भीयोटी ना ट्रीड च्लोल ने पांण साय चे इनिबिट सेवर स्पीसिज ओफ बेक्टेरिया एंड इफेक्टिव अगेंस्ट ती अधर अल्गी ओके अंटी बेक्टेरियल तरीके अथवा तो बिजा अल्गी नी अंदर अल्गी माटे पोईजनोस तरीके वर्क करे चे क्लॉरेला अल्गी माथ temas लेनलिन अंगा ईशुलेसन करवा मा आवी छे एज़ा यंड तरीके वर्क करे चे मैंगा बाऊच मक्या एंटीबाउटिक्स तरीके बहु कके उछा अल्गोरीटी क्स तर्के यूज चाह अल्गी ना आव्ग्य नाlast ahu. बालगी नो यूस करवा मा आवे चे, okay, because uglina is sensitive to the vitamin B, okay, so vitamin B हारे sensitive चे uglina and it is used in the culture for detecting the blood of suspected anemia patient, okay, anemia patient छे, तो येने test करवा माटे, okay, blood मा वीटामीन B प्रेजन्ट छे, क्येने येने test करवा माटे yuglina नो यूस थाई चे, okay, so कोईपन टेस्ट करवा अल्गी नो यूस करी सकाई चे, so these are the basic medicinal uses of algae, next is the use in the agriculture, okay, agriculture मा पन अल्गीनो यूस करवा मा आवे चे, कही कही जगे यूस थाई चे, okay, as a fertilizers and manures, okay, a large number of the brown and red algae are employed as a organic fertilizer, organic खातर तरीके अल्गीनो यूस थाई चे, organic fertilizer तरीके, okay, जे दरियानी नोजिक ना फाम्स थे, तो यह मा और्गेनिक फर्टिलाइजर तरीके यूस करवा मा आवे चे, brown and red algae, okay, and they are rich in the potassium, potassium rich होए चे, algae जणररी, पर, poor in the nitrogen and phosphorus content, okay, so algae is a fertilizer and manure तरीके यूस करवा मा आवे चे, second is the nitrogen fixation, okay, okay, so algae मा घणा एक्जाम्पल आपेला चे, के नोज्टोक, एना भी ना, okay, आ बदा अल्गी छे, एरे nitrogen fixation माटे helpful छे, next is the reclamation of the alkaline user soils, okay, alkaline user soils छे, एनने reclamation, okay, एनने व्यवस्थित करवा माटे आपने आल्गी नोँ यूस करी सकिये छे, so, Singuri has reported that blue-green algae like no stock, एना भी ना, okay, आनो यूस क्या थाई छे, okay, reclamation of alkaline user lands, okay, user lands, एटले, एक एवा लेंड की, एवा ही टोके के जे, बिन खेती लायक, okay, खेती लायक नो होई, बिन खेती जेवे जमीन होई, एनने तो के पाच्छू खेती लायक बनावा माटे एनने उपर प्लांट नो ग्रोथ थाई सके, एनने उपर पाक ग्रोथ ही सके, एवी बनावा माटे अल्गी नो यूस थाई छे, अल्कलाइन एटले के जेनी pH बहु वधारे होई, एवी जमीन नी pH घटाडवा माटे यूस थाई, एक्ष्ट्रा यूस थाई थाई आल्गी नो फर्स्ट इस दी सेवेज डिस्पोजल माटे, सेवेज डिस्पोजल माटे मेंडली एरोबिक प्रोसेस छे, वेस्ट नीकुडू छे एने डिस्पोज करवू है, मेंडली के भी प्रोसेस छे, एरोबिक प्रोसेस, एंड, प्रेजन्स ओफ आल्गी फेसिल्टेट दी ओक्सीजिनेशन, ओके जेड वेस्ट छे एनी अंदर सेवेज चे एनी अंदर आल्गी प्रेजन्ट असे तो ये ओक्सीजिनेशन माँ हेल्प कर से, ओके एनी अंदर ओक्सीजिन छे ने प्रोक्सीजिन नूँ कंटेंट वधार से अने तो येनू डिस्पोजल छे फोटाफोर थासे, नेक्स्ट इस लाइट बिल्दिंग, ओके घनी वखत बिल्दिंग बनावा माटे, बिल्दिंग बने माटे पॉन आलगीनो यूज थाई छे सिमेंट नी साथे, अलगीने सीमेरनी साथ मिक्स करी देवामा आवे बिल्दिंग बनती होई त्यारे एटले क्या हम हेलपफुल थासे तो के के बिल्दिंग ने छे प्रोटेक्ट कर से लाइट एंड हीट रेजिस्टन्ट बनावा जे बिल्दिंग ने बहु रिसेंट यूज चे जनरली बहु जग्याई यूज थातो ना थी पर आयक्ट अप्लिकेशन पर गणी सकाया अलगीन रिसेलियनियस अप्लिकेशन इस दें नेक्सीज थी यूस अज़ तूल ओ फोर थी बियलोजिकल रिसर्च ना थी अंडर तूल पर आलगीन यूज था है चे गणिंबदी यूगिया यूज तलमा अलगीन यूज था से वेफर्स्ट इस दि एम्टलोईड फोर थी प्रिजियोलोजी मां बायोकेमें श्रीमां केंसर माते रिसर्च माते अथवा तो कोई लेक छे नियां अंधर नू रिसर्च करवा ओए तो यह बधा मां इस बायो यूज थासे नेक्स्ट इस दी गूट रिसर्च टूल इन्दी हैंड साइन्टिस्ट आलगी ने आपने इजीली लेबोरेटरी मां ग्रोव करी सक्किये छे ने इजीली ओप्जोव करी सक्किये छे घणी बधे पाथवेज ना इल्यूशिडेशन मांटे कार्बन डायोकसाइड आलगी नो यूश करी सकाई छे जन्रली बधा मेंटाबोलीजम ना पाथवे छे कही दिते चाले छे ओब्जव करवा मांटे पॉन आलगी नो यूश करी सकाई छे सोट इट इस अबुटरिसर्च टूर इन्दी हैं साइन्टिस्ट देन मोनीटरिंग अवो एनवार्मेंट ओके एनवार्मेंट ने मोनीटर करवा मांटे पॉन आलगी नो यूश थाय छे कही जग यह टायब नीआलगी ग्रोव थाई छे ना उपर थे आपने जेनरली ते आल्गी नो ग्रोथ थायो चे जो एन्वारमेंट ने मोनीटर करवा माटे आल्गी नो यूज थासे नेक्स्ट इस इवेलुएटिंग दो अप्टिकल डिफेक्ट्स ओफ लेंस ओके लेंस नी अंदर सु डिफेक्ट आवेली छे ये चेक करवा माटे ओके ये प्रोटीन ना शेपरेशन माटे तो एनना माटे पॉं अगारोस जेल नो यूज थाय चे नेक्स्ट इस इस हाइड्रोजन मेनुफेक्ट्रिंग बाइदी फाय तो लाइसेस ओफ वोटर ओके हाइड्रोजन छे एजा सोर्स ओफ एनर्जी गणी बदी जगिया यूज करवा म अगे फोटोलाइसिस ओफ हाइड्रोजन ओके फोटोलाइसिस ओफ वोटर वोटर नो लाइसिस करी अने यह मां थी तो के आइड्रोजन छे बना भी सोकाई चे तो आए अप्लिकेशन माटे पॉन आल्गी नो यूज थाय चे नेक्स्ट इस इस प्राइमरी प्रोड्यूसर आल्गी ने गणवाम आवे छे तो आपनी इकोनोमी ना आल्गी वगर विच्चारी ना सक्ये के लाइफ चे आल्गी वगर नी केवी होसे गणा बदा ओर्गेनिजम ना ग्रोथ माटे आल्गी इंपोटन छे इवन यूमन माटे पॉन आल्गी येज फूड वर्क कले चे घ हाली आल्गी उपर पॉन डिपेंड करता हुए ओके सो अल्गी छे एज प्राइमरी प्रोडियूसर पॉन आपना एकोनोमी माँ वर्क करे छे नेक्स्ट आउम्फूल आस्पेक्ट्स अत्यास तुद्य आपने जे जोयोई शू अतुबधी बेनिफिशियल इफेक्स आल्ग पाणी नी अंदर आल्गी ग्रोथ है जासे एटले के पाणी नी अंदर आपने खराब श्मेल आउसे पाणी नो कलर फरी जासे एनना माटे रिस्पोनसिबल छे वगावने पीवाला एक पाणी क्यां स्टोर करेलू राखेलू यतला आउमा केम तो एनी अंदर आल्गी नो पाणी नो प्रोट थाई जासे एना लिज़्े पाणी नो कल्रचेंज थाई जासे ओडर आऊसे पाणी माथी कराब समेल आऊसे ओके तो एना माटे रिस्पोंसिबल चे यहले के पाणी ने बगाड से अल्गी अन्ये तो के फिल्टरेशन आपने पाणी नूँ करूँ ओए त फिल्टर्स ना बगडवां माटे पन अल्गी रिस्पोंसिबल चeneca वााड बाणी पाणी हुई ता फिल्टर पन फिल्टर मा यहाँ आल्गी ज्हामी जासे ओनवेले enabling इंल्टर पन बगडि जासे ऐसे आपना तेकेस में मेंड् स्रोब्लम चे अल्गी सेकंड laelати इस डी आपने मैं लिगे केमीकर सुप्स्टन्सिस करे छे माहतों लेखिते वी यंदे देख Siz आपने अगी लिभूलसी ऐही knowledge आखे आखु जे पाणी छे एने कवर करी लिये चे उपर ती तो पाणी ने कवर करी नाक से एना लिदे फीश ने सफोकेशन थासे सेकंड वस्तु डेट ओफ यूबं बिग सोरी फर्स्ट देथ ओफ एनिमल्स ओके गणा बधा एनिमल्स नी डेथ माटे पॉन आल्गी रिस्पोनसिबल छे शीप, होर्स, केटल, बर्ड्स ओके आ बधा नी अंदर तोके अल्गी छे येज़ एंडो टोक्सिन एग्जो टोक्सिन शे बधा नी लिस्ट कर से अने येना बधा एनिमल्स नी डेथ माटे पॉन आल्गी रिस्पोनसिबल छे ओके गणा यूमन छे एज फीश नो फीश चे नो फूड तरीके यूज करता होई अब घणी बार फीश नी अंदर पोईज़न आवी ग्यूँओई के जी फीश ने अफेक्ट नो करे पन यूमन बिंग ने अफेक्ट करे गणा टोक्सिन सेवा छे के ज़े फिस ने आम नो करी चके आलगी नो एनने as a food यूज कई रो तो ए टोक्सिन एनने harmful न थी एना माटे फिस माटे एटले के ए टोक्सिन नाली फिस नी डेथ नई थाई पन एटोक्सिन as it is form मा एटलीज एफेक्ट वाड़ू एनी अंदर स्टोर थायलू रेशे फिस नी अंदर आलगी नो थी फिस नी अंदर ए फिस नी अंदर स्टोर थायलू रेशे पन अवे जारे आभी कंटामिनेटेड अलगी चे हैं यूमन यूस करसे है या रिहसी आविस करसे फ़ूड कौंतामिनेटर फेस्ट हे के ज 그러कौं है वह मतारो cowg अफेस्ट स्थायो चे सिट होग चक्कर आउसे नियो नर्वस सिस्टम ने पन अफेक्ट कर से अने विजिन 24 अगर यूमन नू डेथ थाई जासे अहाँ छे अल्गी नू पोज़न हतु पन फीस माती यूमन ने मईडू अल्गी नू पोज़न तु फीस्ट नी अंदर स्टोर थेलू अतु अने यूमन ने रिलिस थाई गयू अने यूमन नेद अध माटे रिसपोन्सिबल छे अच आउश अब इनडैरेकली पन घनी अल्गी छे जेए यूमन मिग नाध माटे रिसपोन्सिबल हसे तो अल्गी पेश्ट अल्गी पेश्ट किया न테 widget उद अट नत और में किनेश्ट के पैवेश्ट विसक क्वेश्ट में उस भी कहता तो विðां पेश्ट आस चोल्डी में पेश्ट्नियुक्षुद года來了 ऊहें प्लास्टर, ब्रीक वर्क, एक्सेट्रा, प्लास्टर चे बदा ने आल्गी डेमेज पन करी सके छे घणा टाइप नी आल्गी एवी छे के जे बिल्डिंग बनावे माटे यूज थाई छे अपने बेनीफिशियल माँ जोयोतू पन बीजा टाइप नी आल्गी एवी पन छे एके जे तो के ब्रीक्स छे प्लास्टर चे बदा ने डेमेज करी सके छे औने बिल्डिंग ने डेमेज करी सके छे नेक्स्ट इसडीप पेरासाय्टीक अल्गी क्याम इसरे बिल्णा प्लांत नी आंदर आल्गी ऑके ब सब्सकरे रिद मेलो आंको कंतों चे भीं करी सके ऐद्य पण जगिया आल्गी नो ग्रोथ थाई जाई छे घणी बदी जगिया उन्वोंटेड अथवा तो सबमज्ड टिमब एटले के अभधाराना लाकडाने उपड़ेल हुए पानी नियंद लाकडा हुए अथवा तो कोई बीच जेऊ छे ओके बीच उपड यहां बोट ने माथे पानी जग्या चेना लाकडाना नु बने नु हो जेको यहां अल्गी नो ग्रोथ थाई जासे अध्रंड उल्थां टम एठेमेंवा तो आपने इन्हें माटे आ तो आल्डी की जग्या चे लांट्मेंट तो यहां आल्डी नी ग्रोथ नु थार दिकताई ग्रोपर वाखने ग्र्थ नो थाइ एन्ना माटे उस करवा मावा चैते तो फुपि ओ चैते अगि में पना षायल एकोनो आ थह और पर शागी कोना अल्गी सम Y बढातकी परिवेंट करवा माटे पन सब्सक्षात अग्रक्ष अब्षा- जलत पर्खोला खाते आश्या So these are the harmful effects of algae In this lecture we have discussed about the beneficial and harmful effects of algae So economic importance of algae मां तमें आर इतनूं बधा वसे थोड़ू थोड़ू लखो तो चाले तमारी बुक नी अंदर बहु वधारे content आपेलू छे ओके दरेक जे use छे एना माटे specifically algae ना नाम आपेला छे ओके तो यह बधू याद राखो नहीं तो राखो यह जरूरी नती Basically algae कई-कई जगिया यह यूज थाई छे यह याद राखवानु छे कई आप नी algae एक आप माटे यूज थाई छे यह important नती So thank you so much students for watching this video And if you have any doubt then please ask in the comment box Thank you